हेलो एवरीवन, एक बार फिर से आप सभी का हमारे इस नए video में स्वागत है। दोस्तों, अगर आपके पास facebook account है तो आज का ये ट्रिक आप जरूर सीखना। दोस्तों, अपने डेली लाइफ में हम अलग-अलग तरह के एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं, अपने फ़ोन में ट्राई करते हैं और काफ़ी एप्लीकेशन ऐसे हैं जिसमें हम अपना facebook account लॉगिन कर देते हैं। जैसे कि पबजी है, पबजी में सभी लोग अपने facebook account को लॉगिन करके रखते हैं। ऐसे ही काफ़ी ऐसी एप्लीकेशन है जिसमें facebook account लॉगिन करने का ऑप्शन आता है और काफ़ी लोग करते भी हैं, और जब उसे अनइंस्टॉल करते हैं उस एप्लीकेशन को तो उसमें से अपना Facebook account लॉग आउट नहीं कर पाते हैं। तो ऐसे ही काफ़ी ऐसी एप्लीकेशंस हो जाती है जिसमें उनका Facebook account लॉगिन रहता है। तो हमें कैसे पता चलेगा कि हमारा कौन-कौन सा एप्लीकेशन में Facebook account लॉगिन है? आज के इस video में हम यही सीखने वाले हैं। दोस्तों, इससे आप काफ़ी बच सकते हो, आपका जो फेसबुक आईडी है, आपका जो पासवर्ड है वो लीक होने से बच सकता है। तो चलो यार, बिना टाइम वेस्ट किए करते हैं video को स्टार्ट। मेरा नाम है सत्यम और आप देख रहे हो technical expert Baba YouTube channel. दोस्तों, video पसंद आए तो video को एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन दबाकर ऑल पे सेट कर लीजिएगा ताकि हमारी वीडियोस की अपडेट आप तक सबसे पहले पहुंच सके। तो यहां पर दोस्तों आपको क्या करना है, सबसे पहले अपने फोन में फेसबुक को ओपन कर लेना है। आप जो भी यूज करते हो, फेसबुक ब्राउजर या फिर फेसबुक लाइट, जो भी आप यूज करते हो उसे आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद यहां पर आपको आना है, थ्री लाइंस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहां पर सबसे नीचे आएंगे, ओके। अब यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा settings and privacy, okay. Simple हम इस पर क्लिक करेंगे और यहां पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा सेटिंग्स नाम से, ओके। तो सिंपल आपको सेटिंग्स में आ जाना है और फिर उसके बाद यहाँ पर कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, काफ़ी कमाल का और आपके लिए हेल्पफुल सेटिंग होने वाला है आज के इस video में, ओके। तो अब यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे नीचे आना है। यहाँ पर नीचे आएंगे और यहाँ पर आपको परमिशंस कैटेगरी के अंदर आ जाना है। परमिशंस कैटेगरी के अंदर आएंगे तो यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा apps and websites, okay. Simple आपको इस पर क्लिक करना है और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपके सामने पूरा इंफॉर्मेशन आ जाएगा कि आपका जो facebook account है वो किस एप्लीकेशन के अंदर लॉगिन है, किस वेबसाइट के अंदर लॉगिन है, सब कुछ यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। जैसे कि आप देख सकते हैं कि एक कैनवा एप्लीकेशन है, इसके अंदर एक एक्टिव है, यहाँ पर है, अ, V S, V S C O, इसके अंदर एक्टिव है, बैटल ग्राउंड्स के अंदर जो है ये, अ, अ, जो है facebook account जो है वो एक्टिव है। उसी तरह से यहाँ पर हम पूरी एप्लीकेशन देख सकते हैं कि हमारे कौन-कौन सा एप्लीकेशन है जिसके अंदर, अ, एक्टिव है। ट्रू कॉलर के अंदर एक्टिव है, इसके अंदर ये सब कुछ जो वो एक्सपायर्ड हो चुका है, फिर भी यहाँ पर इसके अंदर जो है वो लॉगिन है हमारा अकाउंट। ओके, तो आपको क्या करना है, देखिए टिकटॉक कब बैन हुआ उसके अंदर जो वो एक्टिव था, यहाँ पर एक्सपायरी हो गया है। तो अब यहाँ पर इसे हम कैसे हटाएंगे, यहाँ पर आपको क्या करना है, जैसे कि पिक्स आर्ट फोटो, अ, स्टूडियो है, मैं इसमें से हटाना चाहता हूँ अपना आईडी, तो मैं सिंपल उस पर क्लिक करूंगा और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको रिमूव का ऑप्शन आएगा। ओके, अगर आप अपना ईमेल आईडी भी रिमूव करना चाहते हो उस एप्लीकेशन के अंदर से तो कर सकते हो, बाकी यहाँ पर मैं इसे रिमूव कर दूंगा। ये एप्लीकेशन हमारा फ्रेंड लिस्ट देख रहा था, जी हाँ, इसने हमारे फ्रेंड लिस्ट की परमिशन ले रखी थी, तो वो यहाँ पर मुझे पता चल चुका है और मैं इसे पूरी तरह से रिमूव करूँगा। यहाँ पर रिमूव हो गया। अब इसके अंदर आप देखेंगे कि मेरा जो, आ, आ, जो है ट्रू कॉलर के अंदर, आ, जो facebook account है वो लॉगिन नहीं है, सबसे नीचे था ना, यहाँ पर देखिए हट चुका है। उसके बाद उसी तरह से यहाँ पर जो जो एप्लीकेशन से आपको हटाना है सिंपल यहाँ पर आप देख सकते हो, और इसने किस किस चीज़ की जो है वो, आ, आ, परमिशन ले रखा है हमारे Facebook account, date of birth का परमिशन ले लिया है, फ़ोटोज़ का परमिशन लिया है, पेज लाइक का जो है वो परमिशन लिया है कि आ, हम जो वो किस किस पेज को लाइक करते हैं उसका परमिशन लिया है इसने, और फ्रेंड लिस्ट का इसने परमिशन लेकर रखा है। तो आप समझ सकते हो कि हम, हम जो वो कितने ब-, मतलब, अ, बेवकूफ़ी वाले काम करते हैं और यहाँ पर जो है अपना सब कुछ जो वो बिना लॉग आउट किए हुए सब कुछ छोड़ देते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या करना है, सबसे पहले इसे रिमूव करना है। रिमूव करने के बाद इसे यहाँ से हम रिमूव कर कर हटा देंगे। तो इसी तरह से मैं यहाँ पर वन बाय वन कर कर सभी एप्लीकेशन को रिमूव करने वाला हूँ, तो आप भी कर लेना। अगर मैं आपको वन बाय वन सब कुछ कर कर दिखाने लगा तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, तो मैंने आपको बता दिया कैसे रिमूव करना है, उसी तरह से आपको भी रिमूव कर लेना है। ओके, इससे आप काफ़ी सुरक्षित हो जाओ, काफ़ी सेफ महसूस करोगे। तो उम्मीद करता हूँ गाइस कि अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन दबाकर ऑल पे सेट कर लीजिएगा। मिलते हैं ऐसे कोई नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद एंड टेक केयर।